Welcome to this video on Bhagat Singh, one of the most prominent revolutionaries of the Indian independence movement. In this video, हम Bhagat Singh के जीवन और लेगेसी का पता लगाएंगे और भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन और उसके बाद के उनके प्रभाव पर ध्यान देंगे। इसलिए हमारे साथ जुड़े क्योंकि हम भारत के महानतम नायकों में से एक के जीवन की यात्रा कर रहे हैं। Bhagat Singh एक स्वतंत्रता सेनानी थे। Bhagat Singh ने साइमन कमीशन का विरोध किया था। उनके साथ लाला लाजपत राय थे। उन्होंने साइमन वापस जाओ का नारा लगाया। लगभग 23 साल की उम्र में ही उन्हें फांसी पर चढ़ा दिया गया। तो आइए आज इस आर्टिकल में हम आपको Bhagat Singh जी के बारे में बताते हैं। Bhagat Singh जी की जीवनी। Bhagat Singh का जन्म 27 सितंबर 1960 को लायलपुर जिले के बंगा में हुआ था, जो पाकिस्तान में स्थित है। उनके पिता का नाम सरदार किशन सिंह सिंधु था और माता का नाम श्रीमती विद्यावती जी था। ये 10 भाई बहन थे। Bhagat Singh का नाम अमर शहीदों में लिया जाता है। उनका पैतृक गांव खटकड़ कला है, जो पंजाब में है। शहीद Bhagat Singh भारत के महान स्वतंत्रता सेनानियों में से एक है, जिन्होंने हमें अपने देश के लिए मर मिटने की ताकत दी और यह बताया कि देश प्रेम क्या है। Bhagat Singh का जन्म सिख परिवार में हुआ था। जब Bhagat Singh का जन्म हुआ तो उनके पिता सरदार किशन सिंह जी जेल में थे। उनके चाचा श्री अजीत सिंह जी स्वतंत्रता सेनानी थे और उन्होंने भारतीय देशभक्ति एसोसिएशन भी बनाई थी। Bhagat Singh जी का दाखिला दयानंद एंग्लो वैदिक हाई स्कूल में कराया था। बाद में नेशनल कॉलेज। बाकी पढ़ाई छोड़कर Bhagat Singh ने 1920 में महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए असहयोग आंदोलन में भाग लेने लगे। गांधी जी विदेशी चीजों का बहिष्कार करते थे। 14 वर्ष की आयु में Bhagat Singh ने सरकारी स्कूलों की किताबें और कपड़े जला दिए। सन 1926 में नौजवान भारत सभा में Bhagat Singh को सेक्रेटरी बना दिया गया और इसके बाद सन 1928 में उन्होंने हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन को ज्वाइन किया। इसे चंद्रशेखर आजाद ने बनाया था और पूरे पार्टी को एकजुट कर वह 30 अक्टूबर 1928 को भारत में आ गए। उन्होंने साइमन कमीशन का विरोध किया। उनके साथ लाला लाजपत राय थे। वे साइमन वापस जाओ के नारे लगाते रहे। इस आंदोलन के चलते उन पर लाठीचार्ज पर किया गया। इसमें लाला लाजपत राय बुरी तरह से जख्मी हो गए, उनकी मृत्यु हो गई। लाजपत राय की मृत्यु होने के कारण देश की आज़ादी के लिए हो रहे आंदोलन और भी ज्यादा तेजी में आ गए। लाला लाजपत राय की मृत्यु से Bhagat Singh और उनके पार्टी को गहरा झटका लगा। अंग्रेजों से बदला लेने की ठान ली और फिर उन्होंने अंग्रेजों को मारने का प्लान बनाया। उन्होंने अंग्रेजी पुलिस अधिकारी स्कॉट को मारने का प्लान बनाया, लेकिन गलती से उन्होंने असिस्टेंट पुलिस सॉन्डर्स को मार डाला था। इस कारण अपने आप को बचाने के लिए Bhagat Singh लाहौर चले गए। Bhagat Singh को पकड़ने के लिए अंग्रेजी पुलिस ने चारों तरफ जाल बिछा दिए। इसके चलते Bhagat Singh ने अपने आप को बचाने के लिए अपनी दाढ़ी और बाल कटवा लिए ताकि उन्हें कोई पहचान ना सके।
ऐसा कहा जाता है कि समुदाय को शोभा नहीं देता, लेकिन Bhagat Singh को अपने देशभक्ति से आगे कुछ भी नहीं दिख रहा था। डराने के साथ चंद्रशेखर, देव राजदेव और सुखदेव भी मिल चुके थे और उन्होंने बड़ा धमाका करने के ठानी। 8 अप्रैल 1929 Bhagat Singh जी ने अपने साथी क्रांतिकारी बटुकेश्वर दत्त के साथ मिलकर ब्रिटिश सरकार की असेंबली में बम विस्फोट कर दिया। उस बम से के केवल आवाजी होती थी और उसे खाली स्थान पर पर ही फेंका गया ताकि किसी को हानि ना हो। इनकलाब जिंदाबाद के नारे लगाते रहे। Bhagat Singh अंग्रेजों और भारत के लोगों को दिखाना चाहते थे कि एक हिंदुस्तानी क्या क्या कर सकता है। Bhagat Singh जी अपने आप को एक शहीद बताया करते थे और उनके देश प्रेम को देखकर यह साबित हुआ कि वे एक क्रांतिकारी थे और उनकी मृत्यु वह मरे नहीं बल्कि अमर शहीद हो जाएंगे। Bhagat Singh राजगुरु सुखदेव पर मुकदमा चला, उन्होंने फांसी की सजा सुनाई गई, लेकिन फिर भी वे तीनों अदालत में इनकलाब जिंदाबाद के नारे लगाते रहे। जेल में Bhagat Singh के साथ अन्य भारतीयों के साथ व्यवहार नहीं किया जाता था, उसने बहुत यातनाएं सहनी पड़ती थी। 24 मार्च 1931 फांसी दी जानी थी, लेकिन देश के लोगों ने उनकी रिहाई के लिए प्रदर्शन करने शुरू कर दिए। इसके चलते ब्रिटिश सरकार को डर लगने लगा कि अगर Bhagat Singh को रिहा कर दिया गया तो वे सरकार को जिंदा नहीं छोड़ेंगे। लिए 23 मार्च 1931 की शाम सात बजकर तैंतीस मिनट पर Bhagat Singh और उनके साथियों सुखदेव, राजगुरु को फांसी दे दी गई। जाने से पहले वे लेनिन जीवनी पढ़ रहे थे।
उनसे उनकी आखिरी इच्छा पूछी गई। उन्होंने लेनिन की जीवनी पूरी पढ़ने का समय में मांगा। कहा जाता है कि जेल अधिकारियों ने जब यह सूचना दी गई कि अब उनकी फांसी का वक्त हो गया है तो उन्होंने कहा था, ठहरिए, एक क्रांतिकारी को दूसरे क्रांतिकारी से मिलने मिलने दो। एक मिनट के बाद छत की ओर पुस्तक को उछाल कर बोले, ठीक है अब चलो। उद्धरण चिन्ह।
तीनों क्रांतिकारी ने हंसते हंसते देश के लिए अपना जीवन बलिदान कर दिया। If you found this video helpful, please give it a thumbs up and share it with your friends. Don't forget to subscribe to our channel for more videos on personal growth and well-being.